भारत सरकार को मानती हूँ जिम्मेदार। क्यों मानती हूँ भारत सरकार को कि हम सब यहाँ पैनलिस्ट बैठ के देखिए सब अपेक्षा कर रहे हैं कि एक बयान प्रधानमंत्री का, या चलिए प्रधानमंत्री थोड़ा बाद में बोलें, गृह मंत्री का क्यों नहीं आ जाता? एक बात अगर वो कहेंगे कि हाँ ये जो अब तक चल रहा था इस पे हमें अफसोस है या हम शर्मिंदा हैं, तो क्या सरकार छोटी हो जाती है? मुझे लगता है भारत सरकार एक बहुत बड़ी सरकार हो जाएगी। फिर वही बात कि देश है तो ही दल है तो ही सरकार है। और अभी हमारे एक पैनलिस्ट ने, प्रशांत टंडन जी ने शार्ली हेब्दो का जिक्र किया, पेरिस में जो मैगजीन है ये, उस पर आतंकवादी हमला हुआ था और उसके एडिटर्स जो हैं वो अक्सर खुद पे भी हंस लेते हैं, वो लोग वो खुद के खिलाफ भी कार्टून बनाने के लिए मशहूर हैं। तो उन्होंने पैगंबर साहब का कार्टून बनाया था, लेकिन देखिए उसका परिणाम क्या हुआ, हमला हुआ, 12 लोग जो है उसी दिन, शायद ये बात 2015 की है, 12 लोग जो है वो मार दिए गए। तो दुनिया में जो है वो इस तरह का रिएक्शन भी आता है। तो वाकई सारी बातचीत बहुत सोच समझ के करने की ज़रूरत होती है और ये हमसे ज़्यादा बेहतर तो सरकारें जानती हैं। और एक और चुनौती जो हमारे सामने rajiv ji दिखाई देती है वो अलकायदा की धमकी है, उसको भी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। वो धमकी जो है वो, हालांकि ये संगठन अभी थोड़ा कमज़ोर नज़र आता है, लेकिन एक्सपर्ट से कुछ बातचीत मेरी हुई थी तो उन्होंने कहा था कि ये ऐसे ऐसे जब देश में माहौल होता है, चाहे कोई भी देश हो, वहाँ इन लोगों के लिए बहुत आसान हो जाता है जगह बनाना। तो इसमें भी सरकार को बहुत संवेदनशीलता के साथ और देश के माहौल को शांत और शालीन बनाए रखने की ज़रूरत है। तो यहाँ जो है अलकायदा का खतरा जो है वो देश पे अभी बहुत बड़ी चुनौती है। इसमें भी ऐसा नहीं होना चाहिए कि जो आज जो है जुमे की नमाज के बाद जो देखा गया, जो आपके ही जो उसमें मैं पढ़ रही हूँ कि रांची में भी कर्फ्यू की बात है, अभी पैनलिस्ट ने प्रयागराज के बारे में बहुत स्पष्ट बातें बताई। तो ये सब चीज़ें जो है अभी बहुत ज़्यादा विचार करने की ज़रूरत है। और शायद थोड़ा विषय से अलग हटकर मैं चाहूँ, आप राज्यसभा चुनाव की भी बात कर रहे थे राजस्थान में, तो राजस्थान में जो है, क्या मैं बोल सकती हूँ rajiv ji राजस्थान चुनाव को लेकर, राजस्थान में राज्यसभा चुनाव को लेकर?
बिल्कुल।
जी, अभी अभी जो देखने में आ रहा है कि अशोक गहलोत को जो है वो बधाई मिलनी शुरू हो गई है और उनको सोशल मीडिया की बात बता रही हूँ कि उनको जो है वो जादूगर कहा जा रहा है कि शायद 3 सीट जो है वो निकाल ले जाएंगे। जो सुभाष चंद्रा जी हैं उनका जो थोड़ा सा इसलिए मामला जो है वो खटाई में पड़ता नजर आ रहा है कि बीजेपी की तरफ से ही जो है वो एक क्रॉस वोटिंग हो गई है और एक ने अपना जो है वो मत जो है वो दिखा दिया है। तो थोड़ा सा जो है वो जादूगरी जो है वो शायद, और लेकिन अशोक गहलोत ने बहुत कीमत अदा की है इसकी, या हम कहेंगे राजस्थान की जनता ने इसके लिए बहुत कीमत अदा की है। एक तो लगातार जो है ये पहली खरीद फरोख्त क्या वहीं नहीं हो जाती है जहां आप बाड़ाबंदी कर देते हैं सारे विधायकों की। तो ये जो विधायकों की बाड़ाबंदी उदयपुर में हुई, फिर जयपुर में हुई कल, और फिर ये भी हुआ कि जो है वो इंटरनेट बंद कर दिया गया। हालांकि इंटरनेट बंद जो है वो 2000 आज से 6 साल पहले भी हुआ था, 2016 में भाजपा ने जब अपने विधायकों की बाड़ाबंदी की थी। तो ये सब चीज़ें जो है बहुत अजीब भी हैं कि देखिए लोकतंत्र जो है वो तो सोसाइटी में बहुत सारी चीज़ें इस समय चल रही है, अकेला ये नहीं है, हम बहुत सारे मोर्चों पे बहुत ज़्यादा पराजित होते हुए नजर आ रहे हैं। तो ये पराजय जो है ये सिर्फ बयान से बदल सकती है। जो आज देश का माहौल है, जो यहाँ आतंकवादी संगठनों का जो खतरा है, सिर्फ प्रधानमंत्री की एक स्टेटमेंट जो है वो इस समय बहुत मायने रखता है। एडिटर्स गिल्ड ने अपना जो है वो बयान दे दिया है कि हम जो है बहुत डिस्टर्ब हैं इस तरह के मीडिया चैनलों से जो प्रोवोक करते हैं इन चीज़ों को। तो बस बात जो है वो सिविल सोसाइटी की है, हम सबको जो है उन सब मिलके जो है अभी देश का माहौल जो है वो एक तरह से सामान्य दिशा में ले जाना है, प्रधानमंत्री का बयान आ जाना चाहिए। तो मुझे लगता है ये सब चीज़ें अगर हो जाती हैं तो बहुत कुछ बदलाव देखा जा सकता है। जी।
बार बार ये बात तो यहाँ आती है कि आखिर प्रधानमंत्री चुप।